आज हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं date के functions को। Date के functions या date जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी डेटा सेट के अंदर। जब हमने ट्रेंडिंग बनानी हो, जब हमने कंपैरिजन्स करने हो with maybe current month versus last month, current year versus last year, current quarter versus last quarter, या आपने ट्रेंड लाइन दिखानी हो कि डे ऑन डे कितने रेवेन्यू या सेल्स आ रही हैं, तो फिर आप क्या यूज़ करते हैं, आप date यूज़ करते हैं। अब date के बहुत सारे functions हैं, वो सारे के सारे हम कोशिश करेंगे यहाँ पे सीखने का। सबसे पहले date है, फिर डे है, फिर month, फिर ईयर, और क्या क्या है इसमें, ई ओ month, और भी देख लेंगे, जो जो सामने आएंगे वो करते जाएंगे। Date का फंक्शन क्या काम करता है, आपका कोई भी टेक्स्ट नंबर है तो उसको ये date में कन्वर्ट कर देता है। इसका आपने सिंपल जो चीज़ ज़हन में रखनी है वो ये है कि पहले ईयर आएगा, फिर month आएगा, फिर डे आएगा। यही date का असल जो है वो लिखने का तरीकाकार है। हाँ, उसका फॉर्मेट आप चेंज कर सकते हैं, वो दिखने में कैसे नज़र आए, पहले डे शो करना है, पहले month शो करना है, वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन अगर आपने जब date के फंक्शन में लिखना है तो फिर आपको कुछ यूँ लिखना पड़ेगा। अब ये देखें फार्मूला कैसे है, date 2023, 8, 10, लेकिन असल में ये 8 अक्टूबर 2023 है, सॉरी हाँ 10 अगस्त 2023। अब आते हैं जी, इसमें से हमने डे निकालना है, सिंपल फार्मूला है, डे लिखें और date का फंक्शन उसमें ऐड कर दें तो आपको डे उसने बता दिया, 10 है इसका डे है। इसी तरह आपने इसमें से month को अलग करना है तो आप अगेन सिंपल आपने एक आर्गूमेंट पास करना है तो वो आपको उसका month भी निकाल देगा। इसी तरह से अगर आपने ईयर निकालना है तो ये ईयर निकाल देगा। अब आता है वो फंक्शन जो कि थोड़ा सा डिफरेंट है इससे। कैसे, is equal to E O month comma zero. अब ये क्या करेगा, मुझे अगस्त की आखिरी date दे देगा। आखिरी date क्यों दी है, यहाँ पे ये है जीरो। अब इस जीरो को अगर मैं कर दूं वन तो ये क्या करेगा, आने वाला महीना, यानी कि जिस date को मैंने सेलेक्ट किया हुआ है उससे नेक्स्ट month, उससे नेक्स्ट month बनता है सितंबर। अब अगर मैं यहाँ पे दो ऐड कर दूं तो एक और महीना आगे चला जाएगा। जितना नंबर आप बढ़ाते जाएंगे उतने month बाद की महीने की लास्ट date दे देगा ये। अब जैसे ये फरवरी की लास्ट date आ गई है और मुझे पता चल गया कि 2024 के अंदर फरवरी 29 डेज का है, गुड हो गया। इसी तरह से अगर मैं इसको माइनस वन करता हूँ तो ये बैक चलना शुरू हो जाएगा। अगस्त से पहले जुलाई था, जुलाई से पहले माइनस टू करेंगे तो फिर ये जून में चला जाएगा, और अगर लेट से माइनस कुछ सेवन एट करते हैं तो ये कहीं जनवरी फरवरी में चला गया। दोनों तरफ की मूवमेंट आपको समझ में आ गई है किस तरह करता है। एक और फंक्शन बड़ा ज़बरदस्त मेरे जहन में आया है, आ, DATEDIF, देखते हैं यहाँ पे काम करता है या नहीं करता। अब मैं, अ, मिसाल के तौर पे मेरी डेट ऑफ बर्थ है जी एट ट्वेल्व, नहीं ट्वेल्व एट नाइनटीन सेवेंटी सेवन, ये मेरी डेट ऑफ बर्थ है। अब मुझे ये बता-, पू-, पता करना है मैं कितने साल, कितने दिन और कितने महीने का हो गया हूँ स्टार्ट date के हिसाब से। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ जी DATEDIF, अ, DATEDIF यस, और स्टार्ट date, स्टार्ट date ये है जो कि मेरी डेट ऑफ बर्थ है, और एंड date में डाल देता हूँ today. Today is also a function जो कि आज की date आपके सिस्टम के हिसाब से रिटर्न करता है। उसके बाद यूनिट है, यूनिट में मैं कह देता हूँ कि इसमें मुझे चाहिए ईयर। उसने कहा 45 ईयर्स के आप हो चुके हैं, लेकिन 45 ईयर्स के ऊपर कुछ मंथ भी तो होंगे ना, मुझे वो मंथ भी चाहिए। तो मैं यही फार्मूला, अ, इसमें इसको लॉक कर देते हैं हम, ताकि जब फार्मूला हम नीचे स्क्रॉल कर रहे हों तो प्रॉब्लम, मैं इसको वाई की बजाय ना वाई एम कर देता हूँ। तो मंथ इस साल के यानी कि 45 ईयर्स के बाद जो बनते हैं उसमें कितने मंथ हो चुके हैं। अब मंथ के बाद मैं डे भी कर सकता हूँ, वो कैसे होगा, एम डी। एम डी का मतलब ये है कि वो डेज, अब ये तो ये ईयर, अब ये वो मंथ हैं जो कि 45 ईयर्स के बाद आते हैं इस date में, और ये वो डेज हैं जो 11 मंथ के बाद एक्स्ट्रा आते हैं, यानी कि 45 ईयर्स 11 डेज और, अ, 11 मंथ और 7 डेज इकट्ठा एक ही जगह पे लिखना चाह रहे हैं तो इसको इस तरह कर लेते हैं, ईयर एंड, और इसमें आप लिखते हैं ईयर्स। उसके बाद अगेन ये फॉर्मूला हम यहाँ पे लिखते हैं और इसमें हम लिख देते हैं वाई एम, और इसके बाद फिर अगर हम एंड साइन यूज़ करें, अ, स्पेस दे के और यहाँ पे लिख दें मंथ्स, अगेन एंड साइन, और फिर वही फार्मूला यहाँ पे लिख दें, यानी कि एम टी मंथ date, और उसके बाद लास्ट पे आपने क्या करना है, एंड साइन डेज। अब ये देखें 45 इयर्स 11 मंथ 7 डेज, सिंपल है और आई होप कि आप लोगों को ये समझ में भी आ गया होगा। प्रैक्टिस करें, बड़े मज़ेदार बड़े काम के फंक्शन।